ॐ नमः शिवाय। आज का जो हमारा टोटका है ये बहुत ही प्रचंड और कारगर है। आपने तरह तरह के वीडियोस देखे होंगे और सुने होंगे, उसमें बताए जाते हैं टोटके, लेकिन ये जो टोटका है ये उन सबसे ज़्यादा प्रभावशाली है, इसीलिए मैं आपके सामने ये करके दिखा रहा हूँ ताकि आप इसको बड़े ही आसानी से कर सकें और इसका भरपूर फ़ायदा उठा सकें। इसके लिए आपको चाहिए होता है, वैसे तो ये चीज़ें नॉर्मली आपको मिल जाएंगी, आपको लेना है एक घास की, ये ताज़ा घास की गुच्छी जो कि बाहर कहीं पर भी मिल जाएगी आपको। और इसके अलावा आपको कुछ चीज़ें चाहिए, जैसे कि मुल्तानी मिट्टी चाहिए होती है, सूखा आटा चाहिए होता है, और इसके साथ आपको थोड़ा सा गीला आटा भी चाहिए, उसका रोल बना लीजिए, और पर्ची और सिंदूर। पर्ची के ऊपर आपको लिखना वो है जिस जो भी आपकी इच्छा होती है वो लिखना है। तो मैं आपको करके दिखा देता हूँ। देखिए, जैसे कि मान लीजिए मैंने इस पर्ची के ऊपर लिखा हुआ है ए बी सी, इसकी जगह पे आप उस व्यक्ति का नाम भी लिख सकते हैं जिसके ऊपर vashikaran प्रयोग करना है, या फिर आप अपनी इच्छा भी लिख सकते हैं। उसके बाद आपको आटे की जो गीले आटे की जो गोली थी उसको लेना है और उस गोली को, मतलब उस कागज़ को इस तरह से मोड़ देना है कि वो इस आटे की गोली के अंदर आ जाए। जैसा कि मैं आपको अपनी वीडियो में दिखा रहा हूँ, आपको इस पर सूखा आटा लगा देना है थोड़ा सा, ताकि ये चिपचिपा ना रहे बाहर से, और इसको आपको ऐसे करते जाना है। जब ये अच्छे से हो जाएगा तो आप इसको देख लीजिएगा, क्योंकि ये फट जाती है ध्यान से, तो आपको पूरी तरह से अच्छे से इसको गोल कर देना है। और गोल करने के बाद इसके ऊपर मुल्तानी मिट्टी में ऐसे आपको डुबोना है, ठीक है, और इसको ताकि ये उसके ऊपर पूरी तरह से मुल्तानी मिट्टी लग जाए। जब ये दोनों चीज़ें प्रॉपर मात्रा में लग जाएं, बराबर लग जाएं, बिल्कुल मतलब कहीं से जगह नहीं बचनी चाहिए, अच्छी तरह से लगाना है। उसके बाद इस पर थोड़ा सा आपको सिंदूर जो है वो लगाना है। किसी भी तरह से आप लगा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि जैसे मैं लगा रहा हूँ उसी प्रकार से आपको लगाना है। आप इसके ऊपर सिंदूर लगाइए थोड़ा सा, और अंत में आपको ये जो घास है, इस घास को पहले आपको गंगा जल से धोना है, और गंगा जल ना हो तो साफ़ पानी से। और ये जो घास की आपको इतने बड़े घास की आपको ऊपर की जो कोपल होती है या कोई भी ऊपर का हिस्सा तोड़ के एकदम सीधा खड़ा रहना चाहिए, अंदर नहीं ले जाना इसके अंदर, एकदम वो सीधा जब तक खड़ा नहीं रहेगा तब तक बात नहीं बनेगी। तो वो अंदर की तरफ से ऊपर को बाहर को निकला हुआ होना चाहिए, और जब वैसा होगा तभी बात बनेगी। जब तक आप इसको सही करिए, और जब सही ना हो तो आप दूसरा ले लीजिए और वो इसमें आप लगा सकते हैं। मैं आपको करके दिखाता हूँ।
देखिए, इसमें थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन ये बहुत ही प्रचंड है और इसमें ऐसे आप इसको ऐसे करेंगे तो ये बाहर की तरफ निकला हुआ होना चाहिए, आकाश की तरफ इसकी दिशा होनी चाहिए। आपको ये गोले बनाने हैं और इन गोलों को आपको तालाब में फेंक देना है जहाँ पर कि मछलियाँ होती हैं। और देखिए जैसे बाहर को निकला हुआ है और मछलियाँ आटा ज़रूर खाती हैं। और आप यकीन नहीं मानेंगे अगर आपका एक, ये काफ़ी गोले बना सकते हैं और इनके अंदर आपकी विशेज़ होती हैं जो भी आप चाहते हैं या उस प्रेमी का नाम या जो भी आप अपने जीवन में पाना चाहते हैं। और आप यकीन नहीं करेंगे अगर एक भी गोला मछली ने खा लिया तो समझो आपका काम हो गया। और ये 24 घंटे के अंदर अंदर ही रिजल्ट दिखा देता है। और आपको सिर्फ कुछ चीज़ें चाहिए होती हैं, मुल्तानी मिट्टी और ये सिंदूर हो गया और पर्चियाँ वगैरह। तो ये तो था vashikaran करने के लिए अत्यंत प्रभावशाली उपाय। और कृपया करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को देखते रहिएगा ताकि मैं बना सकूँ आपके लिए और अच्छी वीडियो। ओम नमः शिवाय।